सबसे पहले आप तमाम लोगों को मुबारक बात पेश करता हूँ आज जशन गालिब है मेरे मन में भी अंगड़ाई है हर तरफ इश्ख है खुस्न है रानाई है तो अर्स किया है कि वो जो मिलता है सरे राह हबीबों की तरह वो जो मिलता है सरे राह हबीबों की तरह है अमल उसका मेरे साथ रकीबों की तरह है अमल उसका मेरे साथ वो जो मिलता है सरे राह हबीबों की तरह है अमल उसका मेरे साथ रकीबों की तरह और अर्जियों किया है कि वो मेरा दोस्त है वो मेरा दोस्त है बदनामे जमाना भी है वो मेरा दोस्त है बदनामे जमाना भी है शहर में फिर भी निकलता है शरीफों की तरह वो मेरा दोस्त है बदनामे जमाना भी है वो मेरा दोस्त है बदनामे जमाना भी है शहर में फिर भी निकलता है शरीफों की तरह और अर्जिया है कि उसके किरदार में उसके किरदार में रखतार में बेधंगी है मादरब के साथ कि उसके किरदार में रखतार में बेधंगी है तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही अच्छा मौका है कि मैं इस शेर को अपने रखीबे खास की नदर करना चाहता हूँ उसके किरदार में रफ्तार में बेढ़ंगी है बात करता है मगर फिर भी अदीबों की तरा बात करता है मगर फिर भी अदीबों की तरा वो जो मिलता है सरे राह खीबों की तरा है अमलुसका मेरे साथ रखीबों की तरा इश्ट की राह में घायल है परिंदे की तरा इश्ट की राह में घायल है परिंदे की तऱ, दर्द दिल में लिए फिरता है मरीजों की तऱ, इश्ट की राह में घायल है परिंदे की तऱ, दर्द दिल में लिए फिरता है मरीजों की तऱ, हर तरफ जिसकी अमीरी के बड़े चर्चे हैं, बजब यारा में वो रहता है गरीबों की तऱ, बजब यारा में वो रहता है गरीबों की तऱ, और ये शेखास और से मैं आपकी तवज्ज़ चाहता हूँ, के मैं तो इजहार करूंगा सदा सच्चाई का, दार कोई भी सजा ले सलीबों की तऱ, वो जो मिलता है सरे राह हवीबों की तऱ, है अमल उसका मेरे साथ रतीबों की तऱ, बहुत बहुत शुक्रिया, झाल झाल